नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। CTET 31 January 2021 के लिए आपका, जैसे कि हम आपको Practice Set करा रहे हैं, तो जस्ट इससे पहले वाले जो प्रश्न थे पर्यावरण अध्ययन वाले, वो आपको साइड में आई बटन में पिछला वाला वीडियो आपको मिल जाएगा। आज हम देखेंगे हिंदी के जो है प्रश्न, जिसमें आपका एक गद्यांश भी आता है, एक पद्यांश भी आता है और साथ ही साथ कुछ पेडागॉजी सेक्शन के भी प्रश्न देखेंगे। तो कुल 15 प्रश्न हम देखेंगे। 15 प्रश्न हम इसलिए देखते हैं ताकि कम प्रश्न ही भले आप देखें पर आपका जो कंसेप्ट है वो क्लियर हो। ज़्यादा प्रश्नों की संख्या देखना आपका इंपॉर्टेंट नहीं है, आपका कंसेप्ट क्लियर होना इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं। आपका सबसे पहले गद्यांश दे रखा है, इसको पढ़ते हैं प्रश्न, उसके बाद हम पढ़ेंगे। तो आधुनिक शिक्षा का नतीजा हमने देख लिया, हमने उस शिक्षा का नतीजा भी देख लिया जिसमें विकसित विज्ञान का सबसे महत्वपूर्ण जो है वो स्थान है, जिसके कारण व्यक्ति को कहीं भी या कितना भी मिलने के बावजूद तृप्ति नहीं होती। इसका कारण यही है कि शिक्षा के स्वाभाविक और आवश्यक अंगों को छोड़कर हमने ऐसे विषयों पर अधिक ध्यान दिया है जो कि मनुष्य का एक तरफा विकास करते हैं, जिसके कारण या जिनके कारण व्यक्तित्व का बड़े से बड़ा भाग अतृप्त रह जाता है। बाल्यावस्था में भी कला शिक्षा को अभी तक उचित स्थान नहीं मिला है। जहां मिलता भी है वहां बच्चा 11-12 वर्ष का होते ही उसके शिक्षा क्रम में से कला प्रवृत्तियों को निकाल दिया जाता है। ऐसे ही हर्बर्ट रीड जो हैं उन्होंने भी कहा है। उन्होंने कहा है कि हमारा अनुभव हमें बताता है कि हर व्यक्ति 11 साल की उम्र के बाद किशोर अवस्था और उसके बाद भी सारे जीवन काल तक किसी न किसी कला प्रवृत्ति को अपने भाव प्रकटन का जरिया बनाए रख सकता है। आज के सभी विषय जिन पर हम अपनी एकमात्र श्रद्धा करते हैं, जैसे गणित, भूगोल, इतिहास, रसायन शास्त्र और यहाँ तक कि साहित्य भी जिस तरह पढ़ाए जाते हैं, उन सबकी बुनियाद तार्किक है। उन पर एकमात्र जोर देने के कारण कला प्रवृत्तियां जो कि भावना प्रधान होती हैं, पाठ्यक्रम से करीब करीब निकल जाती हैं। और ये जो प्रवृत्तियां हैं केवल पाठ्यक्रम से ही नहीं निकल जाती हैं, बल्कि इन तार्किक विषयों को महत्व देने के कारण व्यक्ति के दिमाग से भी बिल्कुल निकल जाती हैं। किशोर अवस्था को इस तरह गलत रास्ते पर ले जाने का नतीजा भयानक हो रहा है। सभ्यता रोज ब रोज बेढब होती जा रही है, व्यक्ति का गलत विकास हो रहा है, उसका मानव अस्वस्थ और परिवार दुखी है, समाज में फूट पड़ी है और दुनिया पर ध्वंस करने का ज्वर चढ़ा है। इस भयानक अवस्थाओं को हमारा ज्ञान विज्ञान सहारा दे रहा है। आज की तालीम भी इसी दौड़ में साथ दे रही है। तो इस प्रकार से आपका इतना लेंदी जो है वो पैराग्राफ था। इस पर आधारित 91 प्रश्न आपका पूछा गया है कि अनुच्छेद के आधार पर हमें किस पर सर्वाधिक ध्यान देने की जरूरत है।
विज्ञान पर, कला प्रवृत्ति पर, या फिर किशोरावस्था पर, या फिर बाल्यावस्था पर। तो इस प्रकार से चार ऑप्शन है, कौन सा जो है वो सही होगा। आंसर की बात करते हैं तो अभी मैंने बताया कला प्रवृत्ति के बारे में, दूसरा वाला आपका ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं आपका 92 कि अनुच्छेद के अनुसार गणित, भूगोल, इतिहास जो आदि विषय हैं वो तर्क प्रधान है, भाव प्रधान है, कला प्रधान है या फिर बोध प्रधान है। तो इस प्रकार से चार ऑप्शन है, पैराग्राफ के अकॉर्डिंग आपका आंसर यहाँ पर पूछा गया है। बात करते हैं आंसर की, ऑप्शन वन टू थ्री फोर में से तो आपका पहला ऑप्शन तर्क प्रधान सही हो जाएगा। अभी यहाँ पर साइड में मैंने दिखाया भी था, पैराग्राफ में भी मैं आपको दिखा देता हूँ इस टाइप से। यहाँ पर देखिए लिखा था कि जैसे गणित हो गया, भूगोल हो गया, इतिहास हो गया, रसायन शास्त्र है, यहाँ तक कि साहित्य भी जिस तरह पढ़ाए जाते हैं उन सब की बुनियाद कैसी है, तार्किक है। तो यही आपका देखिए प्रश्न में पूछा गया है। तो प्रश्न करने का या पैराग्राफ करने का, सॉल्व करने का सबसे अच्छा तरीका है स्पीड में आप बहुत पढ़िए और चीज़ों को समझ लीजिए वहां पर कहा क्या जा रहा है। अगला देखते हैं आपका कि ज्ञान विज्ञान को बहुत अधिक महत्व देने के कारण समाज उन्नति कर रहा है, समाज में विभाजन हो रहा है, व्यक्ति सृजन की राह पर है या फिर व्यक्ति विध्वंस की राह पर नहीं है। देखिए पैराग्राफ मैं इसलिए करा रहा हूं, मेन रीजन ये है कि आप कहीं भी प्रैक्टिस कीजिए, किसी भी किताब से भी यदि आप प्रैक्टिस करेंगे तो पैराग्राफ आप कभी नहीं पढ़ते हैं, उतने प्रश्नों को छोड़कर डायरेक्ट पेडागॉजी सेक्शन पर चले जाते हैं। तो प्रश्न तो पेडागॉजी के अलावा पैराग्राफ भी आता है, तो जब आता है तो आपको प्रैक्टिस करना चाहिए। तो हर चीज प्रैक्टिस करना जरूरी है, जरूरी नहीं कि आप पर्टिकुलर पेडागॉजी सेक्शन से ही वहां पर पास होने जा रहे हैं, तो हर चीज की जरूरी है। बात करते हैं आंसर की, तो समाज में विभाजन हो रहा है ज्ञान विज्ञान को बहुत अधिक महत्व देने के कारण, यही पैराग्राफ की लास्ट लाइन में देखिए जो उनके अनुसार बताया गया था वहां पर भी बताया गया था। अगला देखते हैं कि किशोरावस्था तार्किकता की प्रधानता और भाव के अभाव में किसका रास्ता अपना रही है? पतन का रास्ता, ज्ञान का रास्ता, प्रगति का रास्ता या फिर कर्म का। तो इस प्रकार से चार ऑप्शन में छांटना है आपको कौन सा जो है वो सही होगा। बात करते हैं आंसर की ऑप्शन वन टू थ्री फोर में से, तो आपका पहला ही ऑप्शन पतन जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा, पतन का रास्ता जो है वो अपना रही है। 95 प्रश्न कह रहा है इनमें से कौन सा शब्द समूह से भिन्न है। ये आप बिना पैराग्राफ के भी बता सकते हैं क्योंकि पैराग्राफ से शब्दों को उठाया गया है, पर आपको स्वयं यहाँ पर दिमाग लगाना है कि किस आधार पर यह आपका अलग होगा, तार्किक, स्वाभाविक, साहित्यिक या अभिव्यक्ति।
बात करते हैं आंसर की, ऑप्शन ए बी सी डी में से। तो मैं जिस हिसाब से इसको पढ़ रहा हूं उससे ही आपको समझ में आ रहा होगा कि तार्किक में देखिए लास्ट में इक प्रत्यय आ रहा है। इसी प्रकार देखिए स्वाभाविक में भी इक स्वाभाविक आ रहा है, साहित्यिक में भी देखिए लास्ट में एक आ रहा है पर अभिव्यक्ति में नहीं आ रहा है। तो चौथा वाला आपका भिन्न है, यही जो है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। तो इस प्रकार से प्रश्न आपके पैराग्राफ में भी पूछे जाते हैं पैराग्राफ से, जो कि आपके इस प्रकार बेस्ड जो है होते हैं। अगला देखते हैं 96 कि आज की तालीम भी इसी दौड़ में साथ दे रही है। वाक्य में निपात आपको बताना है। ये भी आप बिना पैराग्राफ के इस प्रश्न को कर सकते हैं। निपात आपको पता होना चाहिए होता क्या है, आज, भी, इस या में। तो देखिए निपात आपका होता है किसी भी बात पर अतिरिक्त भार देने के लिए जिन शब्दों का यूज किया जाता है उसे हम कहते हैं निपात। अब समझ लीजिए इस टॉपिक को निपात के एग्जाम्पल से। जैसे मैं आपसे कहूं तुम्हें आज रात रुकना ही पड़ेगा, तो तो यहाँ पर जो वर्ड है वो क्या कर रहा है, जोर दे रहा है, भार दे रहा है, अतिरिक्त भार दे रहा है, तो तो वहां पर क्या हो जाएगा, निपात हो जाएगा। यहाँ पर देखिए आज की तालीम भी इसी दौड़ में साथ दे रही है, तो क्या निपात हो जाएगा, भी हो जाएगा। पढ़ने से ही आपको चीजें समझ में आ रही हैं। दूसरा वाला आपका ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। कुछ और एग्जाम्पल की अगर मैं बात करूं कि तुमने तो हद ही कर दी, तो तो यहाँ पर क्या है, आपका निपात हो जाएगा। तो भी हो गया, तो हो गया, केवल हो गया, तक हो गया, ही हो गया, मात्र हो गया, ये सब आपके निपात के सेंस में यूज किए जाते हैं। जैसे धन कमा लेने मात्र से जीवन सफल नहीं हो जाता, तो आपका मात्र यहाँ पर निपात हो जाएगा। अगला देखते हैं 97। 97 प्रश्न आपका है कि विकसित शब्द में आपको प्रत्यय जो है वो बताना है। सित प्रत्यय है, इत प्रत्यय है, ता प्रत्यय है या फिर सत प्रत्यय है। इस प्रकार से चार ऑप्शन है, आपको बताना है विकसित शब्द में कौन सा प्रत्यय होगा। ऑप्शन वन, टू, थ्री या फिर फोर। बात करते हैं आंसर की, तो पढ़ने मात्र सही समझ में आ रहा है, विकसित में आपका इत प्रत्यय होता है, आपका दूसरा ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। ये सभी बिना पैराग्राफ के ही आपको बताने हैं। अगला है पैराग्राफ पर टोटली बेस्ड कि अनुच्छेद के आधार पर कहा जा सकता है कि आधुनिक शिक्षा का नतीजा सुखद है, दुखद है, औसत है या फिर पता नहीं। तो पता नहीं तो आप बिल्कुल नहीं लगाएंगे क्योंकि बात उसकी इसकी की गई थी इस आधुनिक शिक्षा के बारे में पैराग्राफ में। सुखद, दुखद या औसत में आपका जो एवरेज है उसकी भी बात नहीं की गई थी। बात की गई थी अगर आंसर की बात करें तो दुखद स्थिति की बात की गई थी। दूसरा वाला आपका ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न कह रहा है कि आधुनिक शिक्षा में किसी विषय को सबसे अधिक महत्व दिया जाता है।
किस कला को, भाषा को, विज्ञान को या फिर इतिहास को? इस प्रकार से चार ऑप्शन है। आधुनिक शिक्षा के संदर्भ में पूछा गया है कि किस विषय को सबसे अधिक महत्व दिया जाता है। और वीडियो पसंद आ रहा हो तो सभी लोग वीडियो को लाइक भी अवश्य कर दीजिएगा, ताकि इसी प्रकार अच्छे अच्छे प्रश्न आपको हम प्रैक्टिस जो है वो कराते रहें। आंसर की बात करते हैं ऑप्शन वन टू थ्री फोर में से कला, भाषा, विज्ञान या इतिहास, तो आपका आंसर तीसरा वाला ऑप्शन विज्ञान जो है वो बिल्कुल सही होगा। किस विषय को सबसे अधिक महत्व दिया जाता है आधुनिक शिक्षा में? विज्ञान विषय को। पैराग्राफ में भी मैं आपको दिखा देता हूँ, देखिए लिखा भी हुआ था कि इस भयानक अवस्थाओं को हमारा जो ज्ञान विज्ञान है वही सहारा दे रहा है, और इसी से ही मिलता जुलता आपका जो प्रश्न था वो पूछा गया था। वापस से लौटते हैं प्रश्न की तरफ, तो 99 तक हमने प्रश्न देख लिए। अब 100 से 105 तक आपके जो प्रश्न है वो है पद्यांश पर आधारित, काव्यांश आपका दे रखा है और यही आपका हम सबसे पहले पढ़ते हैं, समझते हैं। साकार दिव्य गौरव विराट पौरुष के पूंजी भूत ज्वाल, मेरी जननी के हिम किरीट, मेरे भारत के दिव्य भाल, मेरे नगपति मेरे विशाल, युग युग अजय निर्बध मुक्त, युग युग गर्वोन्नत नित महान, निसीम व्योम में तान रहे, युग से किस महिमा का वितान, कैसी अखंड यह चिर समाधि, यतिवर कैसा यह अमर ध्यान, तू महाशून्य मैं खोज रहा किस जटिल समस्या का निदान, उलझन का कैसा विषम जाल, मेरे नगपति मेरे विशाल। तो इस प्रकार से आपका पूरा दे रखा है और इस पर आधारित 100 नंबर प्रश्न आपका पूछा गया है कि हिम किरीट का आशय जो है वो क्या होता है? ठंडा मुकुट होता है, बर्फ का मुकुट होता है, चांदी का मुकुट होता है या फिर स्वर्णिम मुकुट होता है। ये आपके चार ऑप्शन है, बताना है आपको इन चारों ऑप्शन में कौन सा जो है वो सही होगा। तो ऑप्शन वन, टू, थ्री या फोर में से बात करते हैं आंसर की, तो आपका दूसरा वाला ऑप्शन बर्फ का मुकुट जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। हिम किरीट का आशय होता है बर्फ का मुकुट, यही आपका सही होगा। अगला प्रश्न 101 पूछा गया है, नगपति जो है उसका विग्रह और समास आपको बताना है। रत्नो नग का पति तत्पुरुष समास होगा या फिर नगो पर्वतों का पति है जो कर्मधारय समास होगा या फिर नगो पर्वतों का पति तत्पुरुष समास होगा या फिर नगो का पति है जो ऐसा बहुब्रीहि समास। तो इस प्रकार से चार ऑप्शन है, बताना है आपको इन चारों ऑप्शन में कौन सा सही होगा। तो आंसर की बात करते हैं ऑप्शन एबीसीडी में से, तो आपका ऑप्शन तीसरा वाला जो है यहाँ पर सही होगा, नगो पर्वतों का पति तत्पुरुष समास। तो तीसरा वाला आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। 102 प्रश्न देखते हैं आपका कि किस पंक्ति में कहा गया है कि हिमालय शक्ति की ज्वालाओं का जो है वो ढेर है। तो ये चार पंक्तियां दे रखी हैं कि युग युग अजय निर्बद्ध मुक्त, या फिर मेरे भारत के दिव्य भाल, या फिर पौरुष के पूंजीभूत ज्वाल, या फिर साकार दिव्य गौरव विराट। तो हिमालय शक्ति की ज्वालाओं का ढेर है, ये किस पंक्तियों में कहा गया है? आंसर की बात करते हैं ऑप्शन वन टू थ्री फोर में से, तो आपका तीसरा वाला बिल्कुल सही होगा कि पौरुष के पूंजीभूत ज्वाल, यही आपका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा वाला। 103 प्रश्न कह रहा है कि जिसे जीता ना जा सके उसके लिए कविता में कौन सा शब्द यूज हुआ है? तो कविता के अलावा भी आप जानते हैं अनेक शब्दों के एक शब्द में भी आपका ये प्रश्न पूछा जाता है। बताना है आपको कि जिसे जीता ना जा सके उसके लिए कौन सा एक शब्द होता है। आंसर की बात करते हैं ऑप्शन वन टू थ्री फोर में से, तो आपका पहला ऑप्शन अजय जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। तो चार प्रश्न देखते हैं। निसीम शब्द में कौन सी संधि होगी? स्वर संधि, व्यंजन संधि, विसर्ग संधि या फिर दीर्घ संधि। यही प्रश्न मैंने आपसे जस्ट इससे पहले वाले वीडियो में पूछा था और आपसे कहा था कि इसका वीडियो के मेन कमेंट में आपको आंसर बताना है, तो लगभग सभी का आंसर सही था। बात करते हैं आंसर की, आपका ऑप्शन वन टू थ्री फोर में से, तो आपका आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा विसर्ग संधि जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। निसीम शब्द में संधि। देखते हैं हमारा अगला और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न और पैराग्राफ का भी लास्ट प्रश्न है, क्योंकि टोटल पंद्रह प्रश्न ही मैंने कहा था और इसके बाद जो पंद्रह प्रश्न है वो सभी आपके पेडागॉजी सेक्शन के आते हैं, वो हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। एक सौ पांच प्रश्न आपका है लास्ट, हिमालय को यतिवर कहकर संबोधित किया गया है क्योंकि वह भारत का प्रहरी है, पर्वतों का स्वामी है, समाधि में जो है वो लीन है, या फिर समस्या का हल जो है वो ढूंढ रहा है। तो इस प्रकार से चार ऑप्शन है, बताना है आपको कौन सा सही होगा। वीडियो अभी तक आपने लाइक ना किया हो तो सभी लोग वीडियो को लाइक अवश्य कर दीजिएगा ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिलता रहे आपके एक लाइक से। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके भी अवश्य जुड़ जाइएगा और टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, सर्च करके भी Balaji Study Adda जुड़ सकते हैं। और इसके बाद एक प्रश्न हम आपसे भी पूछेंगे, देखते हैं इसका आंसर सबसे पहले। तो ऑप्शन वन टू थ्री फोर में से आपका कौन सा सही होगा? आपका तीसरा वाला बिल्कुल सही होगा। समाधि में जो है वो लीन है, हिमालय को यतिवर कहकर इसलिए संबोधित किया गया है क्योंकि वह समाधि में जो है वो लीन है। सभी प्रश्न हमारे समाप्त हुए। अब एक प्रश्न आपके लिए भी, तो ये 112 नंबर वाला प्रश्न हम आपसे पूछ रहे हैं। जैसे कि सभी वीडियो में हम आपसे एक ना एक प्रश्न पूछते हैं, तो भाषा अर्जन क्षमता आपको बताना है किसके साथ संबंधित है, पियाजे के साथ है, चॉम्स्की के साथ है, स्किनर के साथ है या फिर ब्रूनर के साथ है। तो ऑप्शन वन टू थ्री फोर में से कौन सा सही होगा, अपना आंसर वीडियो के मेन कमेंट में टाइप करके बताइएगा। इसका जो आंसर है वो हम देखेंगे जस्ट इसके बाद वाले वीडियो में। तीन बजे आपकी लाइव टाइमिंग है, तो वीडियो लाइव आकर भी आप देख सकते हैं सीटेट के लिए। और अन्य वीडियो देखने के लिए आप प्लेलिस्ट में जाकर भी देख सकते हैं। इससे पहले भी हम काफ़ी सेट्स ऑलरेडी करा चुके हैं। सीटेट के लिए जो आपका एनसीईआरटी बेस्ड पर्यावरण आता है उसका भी हम ऑलरेडी करा चुके हैं, वो सारी चीज़ें भी आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी। तो आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक अवश्य कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, thank you for watching.